हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल फिट आईटीआई पे। और आज की ये क्लास जो है mechanic diesel की है। mechanic diesel की ये क्लास है, mechanic diesel. इससे पहले मैंने एक दो क्लास जो है वो आप लोगों की कंप्लीट करवा दी है, तो उसको आप लोग जो है मैंने प्लेलिस्ट बना दी है यूट्यूब पे, उसको जो है आप लोग जा कर के वहाँ से वॉच कर लीजिए, उसको वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। वहाँ पे प्लेलिस्ट में आप लोग जाएंगे तो वहाँ पे वन टू थ्री सारी क्लासेस से मैंने बेसिक से लेकर के पूरा एडवांस तक वहाँ पे कंप्लीट करवाने वाला हूँ। तो जो भी बच्चा इस वीडियो को कहीं भी देख रहा हो वो फिट आईटीआई नाम का यूट्यूब चैनल है, सर्च करें आप लोग और वहाँ की प्लेलिस्ट में जाएँ, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सारी क्लासेस वहाँ पे मिल जाएंगी, फुल कोर्स मिलेगा, ठीक है। ये क्लास मैं सबसे पहले बता दूं कि जो बच्चे railway loco pilot ALP and technician की तैयारी कर रहे हैं और पार्ट टू यानी कि जो सीबीटी टू होता है वहाँ पे पार्ट बी आता है जिसको क्वालिफाई करना कंपलसरी होता है। अगर आप उसको पास नहीं करते हैं तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है, उसके लिए क्लास हेल्पफुल होने वाली है। साथ में जो बच्चे आईटीआई की तैयारी कर रहे हैं, सीआईटीएस की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एनएमडीसी हो गया, आईओसीएल हो गया, कोई भी एग्जाम हो, उसके लिए क्लासेस जो हैं आपकी ये हेल्पफुल होने वाली हैं। पिछले क्लासों में हमने चर्चा किया था इंट्रोडक्शन के बारे में कि डीजल मैकेनिक जो आपका ट्रेड है वो होता क्या है, ठीक है। उससे पहले हमने सिलेबस के बारे में आपको बताया था और अभी इसके बाद टूल की क्लास आपकी चलेगी, जो कि टूल की क्लास जो है आपको कहीं नहीं मिलेगी, पूरा कंबाइंड। कहीं पे वर्नियर कैलिपर एक क्लास में बता दिया जाएगा, कहीं पे आपको हैमर वगैरह बता दिया जाएगा, बट मैंने कंप्लीट सेटअप आपको स्मार्ट बोर्ड की पूरी फीलिंग के साथ मैंने जो है आपको करवाया है, तो वो भी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। आज हम लोग यहाँ पे पढ़ने वाले हैं क्या, सुरक्षा एवं सावधानी। सुरक्षा एवं सावधानी, सुरक्षा एवं सावधानी की बात करें अगर हम लोग तो इसकी ज़रूरत क्यों पड़ती है, सबसे पहले आपको ये जानना होगा कि सुरक्षा सावधानी की आपको ज़रूरत क्यों पड़ी, उसके बाद इसको हम लोग आगे समझेंगे कि इसमें कौन-कौन से टर्म्स आपको याद करने पड़ सकते हैं। सबसे पहली बात ये होती है कि अगर आप किसी कारखाने में काम कर रहे हैं, किसी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, या अभी आप आईटीआई कर रहे हैं, अपने आईटीआई विद्यालय में जा रहे हैं, आप इंडस्ट्री में घुस रहे हैं, वहाँ पे जाने के बाद अगर आप किसी प्रकार की कोई सुरक्षा नहीं अपनाते हैं, कोई काम करते समय, कोई जॉब की फिटिंग करते समय, कोई इंजन है उसको आपको खोलना बांधना है, उस समय अगर आप सुरक्षा सेफ्टी प्रिकॉशन का अगर ध्यान नहीं देते हैं तो आपकी जो है वो दुर्घटना हो सकती है। तो सुरक्षा सावधानी से पहले एक टर्म आता है आपका दुर्घटना। दुर्घटना हमने आपको क्या बताया, अगर आप सुरक्षा सावधानी नहीं अपनाते हैं तो आपकी क्या हो सकती है, दुर्घटना हो सकती है। तो इसका मतलब यह हुआ कि पहले जो है हमको दुर्घटना को समझ लेना है। कुछ लोग जो है सुरक्षा को पहले पढ़ा देते हैं, बट मैं यहाँ पे कोशिश करूँगा कि पहले आपको मैं दुर्घटना बता दूं, जिससे आप ये समझ पाएँ कि दुर्घटना होती क्या है, है ना, दुर्घटना कैसे कैसे हो सकती है। फिर उस दुर्घटना से बचने के लिए जो है आप कौन-कौन सी सुरक्षा का उपाय करेंगे और कौन-कौन सी सावधानी करेंगे। और उसके बाद अगर किसी तरीके से आपने जो है दुर्घटना को जान लिया, काफ़ी सुरक्षा सावधानी किए, फिर भी अगर कोई दुर्घटना हो गई तो जो प्राथमिक उपचार।
प्राथमिक उपचार, प्राथमिक उपचार से मेरा तात्पर्य यह है, उपचार से मेरा तात्पर्य यह है कि अगर किसी व्यक्ति को इंडस्ट्री में बहुत सारी सावधानी बरतने के बावजूद किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ जाता है, उसको दुर्घटना हो जाती है, इंजरी हो जाती है, रक्त बहने लगता है, सांस लेने में दिक्कत होने लगती है, तो डॉक्टर के आने से पहले यानी कि चोट लगने के 30 मिनट तक, गोल्डन आवर इसको बोला जाता है, चोट लगने के 30 मिनट तक का जो समय होता है प्रथम, उसको हम लोग गोल्डन आवर बोलते हैं। अगर उसमें पूरा भरसक प्रयास किया जाए तो जो है वो रामबाण साबित हो सकता है आपके लिए और इंसान की जो है वो जान बच सकती है। उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, प्राथमिक उपचार बोलते हैं। यानी सीधी सी बात है भाई कि अगर डॉक्टर नहीं पहुंच पा रहा है, चोट लग गई है, तो वहाँ पे जो आसपास लोग मौजूद रहेंगे उनको प्राथमिक उपचार के बारे में जानकारी रहेगी, तो कुछ देर तक डॉक्टर के आने तक वो लोग उसको संभाल सकते हैं। तो ये छोटी छोटी चीज़ आप लोग समझ गए होंगे। अब हम लोग बात करते हैं दुर्घटना। दुर्घटना से सभी लोग परिचित होंगे। एक्सीडेंट है, अनजाने में हुआ प्रकरण दुखद होता है। ये दुर्घटना क्या है, अगर दुर्घटना की परिभाषा के बारे में बात करें तो अनजाने में, अनजाने में अनचाही, अनचाही घटना या प्रक्रम दुर्घटना कहलाती है, दुर्घटना कहलाती। ये क्या होता है, इसका परिणाम बहुत दुखद होता है। आप ये भी इसको समझ सकते हैं कि इसका जो परिणाम होता है, इसका परिणाम दुखद होता है। आई बात समझ में? कहने का मतलब ये हुआ कि आपका जो दुर्घटना है ये अनजाने में हुआ प्रकरण है, किसी को जानकारी तो होती नहीं है कि भैया अब दुर्घटना होने वाली है, तो धोखे से हो जाता है, अनचाही, कोई चाहता भी नहीं है इसको कि वह दुर्घटना हो। तो इसकी थ्योरी में आप ये समझिएगा कि ये क्या है, अनजाने में, बिना जाने, जानकारी नहीं होती है, दुर्घटना हो जाती है। अनचाही मतलब कि कोई चाहता नहीं है फिर भी होता है ना, बिन बुलाए मेहमान, वैसे ही आपकी दुर्घटना होती है। तो क्या हो जाता है, ये घटना या प्रक्रम क्या कहलाता है, दुर्घटना कहलाती है। इसका परिणाम कैसा होता है, खुशी तो होगी नहीं। अब ऐसा तो नहीं है कि किसी को चोट लग गई तो आप वहां पे ठहाके मार के हंसेंगे, तो ये क्या है, इसका परिणाम जो है बहुत ही दुखद होता है। ठीक है, इतनी बेसिक सी बात आप लोग समझेंगे दुर्घटना के बारे में। इन दुर्घटनाओं से बचने के लिए, बचने के लिए, इन दुर्घटनाओं से बचने के लिए आप क्या करेंगे, इन दुर्घटनाओं से अगर आपको बचना है तो आपको कुछ सुरक्षा और सावधानी अपनानी पड़ेगी। क्या अपनानी पड़ेगी, सुरक्षा और सावधानी, है ना। तो सुरक्षा और सावधानी, यहाँ से हमको ये पता चलता है कि भैया हमको सुरक्षा सावधानी कैसे करनी है, है ना, क्योंकि इसी से हटने के लिए, ये ना हो इसके लिए आप ये तरीका अपनाइए। ठीक है, अगर ये तरीका आपने अपनाया फिर भी अगर ये हो गया तो आप ये करिए, है ना। इतना तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा है। तो आप क्या करिए, कुछ सुरक्षा और सावधानियां होती हैं।
उसको अपनाइए। अब सुरक्षा सावधानी को मैंने तीन कैटेगरी में जो है वो डिवाइड किया है, तीन भागों में मैंने इसको क्या किया है, बांटा है, सुरक्षा और सावधानी को। इसकी इंक ख़त्म हो गई है, थोड़ा सा हम लोग फिल कर लेते हैं। आप लोग अगर देख रहे हैं तो आप लोग इसको थोड़ा सा जो है वो स्किप कर लीजिएगा, बढ़ा लीजिएगा वीडियो को। तो सुरक्षा के बारे में हमने यहाँ पे तीन प्रकार से सुरक्षा को कैटेगराइज किया है, जिससे जैसे कि आप ये समझ सकते हैं कि तीन कैटेगरी से हमारा डिस्क्राइब करने का मतलब ये हुआ कि अगर कोई वर्कर कहीं इंडस्ट्री में काम कर रहा है तो पहली बात तो वो क्या सोचेगा कि मेरी खुद की सुरक्षा हो, और चाहिए भी यही, क्योंकि इंसान की जो ज़िंदगी होती है, इंसान की जो जान होती है भैया, वो बहुत कीमती होगी। अगर इंसान ज़िंदा रहेगा तो वो जो भी उसके पास उपकरण है, कोई मशीन है, वो हज़ारों आ जाएंगी। समझ रहे हैं ना आप लोग? यानी कि तीन कैटेगरी से मैंने डिवाइड किया, स्वयं की सुरक्षा, स्वयं की सुरक्षा, ठीक है, और दूसरा क्या है, औजारों की सुरक्षा, औजारों या मशीनों की सुरक्षा, मशीनों की सुरक्षा, और तीसरा क्या है, कार्यखंडों की सुरक्षा, कार्यखंडों की सुरक्षा। इसका मतलब क्या हुआ कि सुरक्षा को हमने तीन कैटेगरी में इसलिए डिवाइड किया कि स्वयं की सुरक्षा बारे में पहले आप समझिए कि आपकी अपनी सुरक्षा पहले कैसे होगी, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट होता है कि अगर वर्कर कोई, या मान के चलिए कि कोई उसमें इंडस्ट्री में कोई काम कर रहा है, अगर उसको कोई दिक्कत हो गई तो फिर क्या होगा, वो औजार आपकी रखी है, पड़ी है, कार्यखंड आपका पड़ा है, किस काम का फिर वो जब इंसान ही नहीं रहेगा तो किस काम की जो है आपकी एसेसरीज बचेंगी। तो इसलिए सबसे प्रायोरिटी में हम रखेंगे स्वयं की सुरक्षा, ठीक है। तो स्वयं की सुरक्षा का कहने का तात्पर्य ये है कि आप प्रॉपर तरीके से कपड़ों को पहन के आएँ। स्वयं की सुरक्षा के बारे में सबसे पहले जो भी एसेसरीज दी जाती हैं पहनने के लिए, अगर आप डीजल मैकेनिक हैं तो आप जा रहे हैं किसी बाइक को खोलने बांधने, किसी कार को, तो हेलमेट वगैरह लगा के रखें। इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं तो भी हेलमेट लगा के रखें। कपड़े आप प्रॉपर तरीके से पहन के रखें, जो भी कपड़े होते हैं, है ना। और साथ में ग्लव्स, ग्लव्स कहने का मतलब हमेशा तो आपको ग्लव्स लगाना नहीं है, लेकिन आप कभी हैवी काम कर रहे हैं तो वहाँ पे आप ग्लव्स का यूज़ कर सकते हैं। पैरों के जूते सबसे इंपॉर्टेंट है स्वयं की सुरक्षा में। जो आपके जूते होंगे, जूते होंगे वो कैसे होंगे, जूते आपके मोटे सोल वाले होंगे, मोटे सोल वाले होंगे। बहुत ध्यान से क्लास को समझिएगा, क्योंकि आप लोगों की जो है उम्र जो है बीतती चली जा रही, क्योंकि बहुत सारे बच्चों का मेरे पास फ़ोन आ रहा था, जो पिछली बार भी लोको पायलट में अपेयर हुए हैं वो बच्चे भी इस बार दे रहे हैं। तो किसी भी क्लास को कोई भी टीचर पढ़ा रहा हो, जगह जगह से आप लोग पढ़िए, ढूंढ ढूंढ के पढ़िए, यहाँ कुछ आपको कंटेंट मिलेगा, कुछ आपको, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मैं आपको हंड्रेड परसेंट पढ़ा दूंगा।
हंड्रेड परसेंट तो मैं नहीं पढ़ा पाऊँगा, हंड्रेड परसेंट कोई भी टीचर नहीं पढ़ा पाएगा, तो आपको अपने से एफर्ट देना पड़ेगा। तो करना क्या है आपको, ट्रेड थ्योरी की जो भी क्लास यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, अगर आप किसी का कोर्स परचेज करने में अफोर्ड नहीं कर कर सकते हैं, कोर्स परचेज आपने कर भी लिया किसी का, फिर भी फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारे अच्छे अच्छे टीचर हैं यूट्यूब पे, उनकी आप क्लासेस देखिए, उन सब के डाउट्स जो है वहाँ से आपके सारे जो है वो क्लियर होंगे। तो आपको करना क्या है कि सारी क्लासेस देखनी है। अब जूते क्या होते हैं, मोटे सोल वाले होने चाहिए। जूते मोटे सोल वाले तो हों, जैसे मान के लिए आपका जूता हो गया, ठीक है, ड्राइंग मेरी थोड़ी सी घटिया है, ये जूता हो गया ना अगर, तो इसका ये जो सोल होता है ना, ये भी यहाँ पे भी मोटा होना चाहिए। साथ में अलग जूता ही होता है इंडस्ट्री के लिए, ठीक है, आपका जो है वो स्पोर्ट्स शूज़ पहन के नहीं चले जाना है। साथ में आपको क्या ध्यान देना है, जो आपका अनुशासन है, डिसिप्लिन है, जो आपका ड्रेस है, जो आपको किस डिसिप्लिन में आपको आना है जाना है, टाइमिंग का ख्याल, ठीक है, और साथ में कुछ और भी अनुशासन आप अपनाइए, जैसे कि कोई मशीन चल रही है कहीं पे, आपके अंदर बहुत ही ज़्यादा उत्सुकता हो गई कि इस मशीन को हम देखें ज़रा ये क्या है, बिना जाने समझे, तो भी क्या हो सकती है, दुर्घटना हो सकती है। तो क्या है कारण इसके हम लोग समझते हैं। पहला कारण तो हो सकता है पहनावा। पहनावा का मतलब ये हुआ कि बाल आपके बहुत बड़े बड़े हैं, बहुत बड़े बड़े बाल आप बढ़िया तेरे नाम करके गए और किसी बाइक को खोल बांध रहे हैं और मान के चलिए आपने बाइक स्टार्ट की कि बाइक को देखते हैं और वही इंजन के बगल में चैन ड्राइव बेल्ट ड्राइव लगी हुई है, वहाँ आपका बाल फंस गया तो दिक्कत हो जाएगी। शर्ट है, शर्ट की जो आस्तीन है वो आपने खोल के रखा है, जो आपका बटन्स लगी होती हैं वो गायब हैं, तो ऐसे में क्या होगा, दिक्कत हो जाएगी। तो पहनावा जो है सबसे मेजर फैक्टर है आपकी सुरक्षा के लिए। उसके साथ में उत्सुकता, उत्सुकता, जिन बच्चों को डीजल मैकेनिक ट्रेड थ्योरी की नोट्स चाहिए मेरी, मैंने बनाई है, वैसे मेरी ब्रांच मैकेनिकल है बट मैंने डीजल मैकेनिक पढ़ा है अच्छे से, ठीक है। तो नोट्स चाहिए जिनको, वो लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे कमेंट करें। अगर 50 प्लस कमेंट नोट्स के बारे में अगर आ जाएंगे तो मैं नोट्स, मेरा एप्लीकेशन है खुद का, आ, अभी डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आपको, वहाँ पे मैं नोट्स अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो उत्सुकता जो है, उत्सुकता का मैंने आपको बताया, उत्सुकता इसी बात की उत्सुकता बहुत ज़्यादा कि देखते हैं, है ना। और साथ में अनुशासन न होना, यानी कि हंसी मजाक करना, अनुशासन न होना। गए हैं कारखाने में, वर्कशॉप में गए हैं, वहाँ किसी से मजाक कर रहे हैं, हंसी कर रहे हैं, काम कहीं और हो रहा है, है ना, गाड़ी आपकी खुल रही है, आप हंसी में चले गए और गाड़ी जो है वो गड़बड़ हो गई, तो ये भी क्या है, ये भी नुकसान कर सकता है आपके लिए। तो साथ में उत्सुकता बहुत ज़्यादा है किसी मशीन को, ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं होना चाहिए, ये भी ध्यान दे दीजिए। यहाँ पे चार नंबर लिखिए, ओवर कॉन्फिडेंस।
ओवर कॉन्फिडेंस, और ओवर कॉन्फिडेंस का मतलब मेरा ये हुआ कि अगर बहुत ज़्यादा नहीं कि नहीं नहीं मैं ये मशीन जानता ही हूँ, मैं इसको चला लूँगा, दो चार लोग खड़े हैं, बोले भैया आप चला लेते हैं, हाँ हम चला लेते हैं, बिल्कुल चला लेते हैं, उसको आप गए खोल वोल के पूरा इंजन बाहर निकालने लगे और आपके हाथ में चोट लग गई, आपको कोई दिक्कत हो गई। तो बहुत ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस भी नहीं होना है और बहुत ज़्यादा उत्सुकता किसी भी चीज़ को जानने के लिए ये भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो पहनावा, उत्सुकता, अनुशासन न होना, ओवर कॉन्फिडेंस, ये सारे फैक्टर जो है आपके आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो आपको क्या करनी है, इन सबको जो है स्वयं की सुरक्षा में एलिमिनेट करना है, यानी कि आपको पहनावा सही करना है, उत्सुकता नहीं लाना है, अनुशासन अपने अंदर डालना है, ठीक है, और साथ में ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है, नहीं तो आपको क्या हो सकती है भैया, दिक्कत हो सकती है। तो ये क्या हो गई, स्वयं की सुरक्षा, ठीक है। उसके साथ में औजारों या मशीनों की सुरक्षा का मतलब ये हुआ कि कोई औजार है, कोई रेंच है, ठीक है, स्क्रू ड्राइवर है, कुछ भी है, बहुत सारे इक्विपमेंट होते हैं, उनको आप यूज़ करें, यूज़ करने के बाद उनको आप इधर उधर ना फेंकें। कोई मशीन है उसको आपने यूज़ किया, ठीक है, और आपने क्या किया, जहाँ है वहीं छोड़ दिया, तो औजारों की सुरक्षा आप नहीं करेंगे अगर, ठीक है, जो टूल्स हैं आपके उनकी सुरक्षा आप नहीं करेंगे तो आपको दोबारा जब काम लगेगा तो उस रेंच में, उस स्क्रू ड्राइवर में जंग लग जाएगा, कहीं ढूंढेंगे आप मिल नहीं रहा है। तो टूल बॉक्स में बाकायदे जहाँ पे आपने काम उठाया, काम करने के बाद उस आपको टूल्स को, उस औजार को टूल बॉक्स में ही जाके रखना है। इतनी बात क्लियर हुई। तो ये क्या हो जाएगा, आपकी औजारों की सुरक्षा हो जाएगी। मैं चीज़ों को समझा रहा हूँ, समझाने की मैं ज़्यादा कोशिश कर रहा हूँ, नोट्स आपको मिल जाएगी, ठीक है। कार्यखंड की सुरक्षा के बारे में बात करें तो जो कोई जॉब है उसको पकड़ें अच्छे से। होल्डिंग डिवाइस आती हैं, क्लैंपिंग डिवाइस आती हैं, अभी होल्डिंग डिवाइस जैसे आपके जिग होते हैं, फिक्चर होते हैं, वाइस होती है, पकड़ने वाले औजार होते हैं, है ना। जैसे किसी पार्ट्स की आप मशीनिंग कर रहे हैं तो जैसे मान के चलिए आपका इंजन को बोर करना है, आपको इंजन को बोर करने का मतलब होता है उसका डायमीटर बड़ा कर देना, तो उसको क्या कर रहे हैं आप, सही से आपने उसको क्लैंप नहीं किया, सही से बांधा नहीं, उसमें आपने बोर करना शुरू कर दिया और क्या हुआ, वर्क पीस छूट गया, कार्यखंड छूट गया आपकी लेथ मशीन से, तो क्या हो जाएगा, दिक्कत हो जाएगी। तो ये सारे काम जो है आपको क्लैंप करना, पकड़ के रखना और कार्यखंडों की सुरक्षा को भी जो है आपको ध्यान में रखना है। इतनी बात हो गई क्या, सुरक्षा एवं सावधानी के बारे में। ये सब चीज़ें क्लियर हैं, इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ये मैं आपको समझ रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद अब हम लोग मान लेते हैं कि इतना सब कुछ आपने जाना समझा, इतना सब कुछ हम समझा के आपको भेज रहे हैं, फिर भी आपसे क्या हो गया भैया, दुर्घटना हो गई, ठीक है, दुर्घटना हो गई। अब दुर्घटना हुई किसको, किसी थर्ड पार्टी को, किसी दूसरे व्यक्ति को हुई है और आप उस समय देख रहे हैं। अब ऐसा क्यों मानना है, क्योंकि दस कर्मचारी कहीं पे काम कर रहे हैं तो सब लोग अगर इस काम को जानते रहेंगे, इस चीज़ को जानते रहेंगे, तो जो बाकी के नौ कर्मचारी हैं वो उसको बचा लेंगे प्राथमिक उपचार दे करके, इसलिए आपको इसको पढ़ना है। तो भैया दुर्घटना हो गई, दुर्घटना हो गई। अब क्या करेंगे, अब देंगे उसको प्राथमिक उपचार। ठीक है, प्राथमिक उपचार देंगे तो प्राथमिक उपचार में सबसे पहले, ठीक है, एक चीज़ हम लोग और ध्यान दे देते हैं कि जैसे आपने जाना कि कुछ सुरक्षा और सावधानी हुई, तो इन्हीं सुरक्षा और सावधानी को बताएगा कौन आपसे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, छूट रहा था हमसे बट याद आ गया, मैं करवा दे रहा हूँ इसमें। देखिए, प्राथमिक उपचार जो है आप करेंगे, ठीक है, सुरक्षा सावधानी, जैसे मान के चलिए कि अगर कहीं कारखाने में आप घुस रहे हैं और आपको वहाँ पे आ, मोबाइल यूज़ करना मना है या लाइटर यूज़ करना मना है, वहाँ पे बहुत सारे पेट्रोल डीजल वगैरह, क्योंकि डीजल मैकेनिक हैं आप, आप आईओसीएल में मान के चलिए हो गए या आप रेलवे में हो गए, और रेलवे में आपके जाने के बाद वहाँ पे डीजल रखा हुआ है, केरोसिन रखा हुआ है बहुत सारा कारखाने में, और वहाँ पे आपको लाइटर जलाना जलाना, माचिस जलाना, कुछ लोग धूम्रपान भी करते होंगे, बीड़ी सिगरेट पीते होंगे, तो ये सारा क्या है, आपको मना है। तो भैया आपको ये बताएगा कौन कि यहाँ पे जो है ये काम नहीं करना है, आग नहीं जलाना है। तो ऐसा तो नहीं है कि कोई एक व्यक्ति कुर्सी लगा के बैठा रहेगा वॉचमैन जैसे, और जितने भी कर्मचारी आएंगे अंदर उनको सबको बताएगा भैया लाइटर नहीं जलाना, भैया माचिस ना जलाना, यहाँ केरोसिन रखा है, यहाँ पेट्रोल रखा है। तो इन सब से बचने के लिए कुछ चिन्ह बनाए गए। क्या बनाए गए? कुछ चिन्ह बनाए गए। कैसे चिन्ह? सुरक्षात्मक चिन्ह, सुरक्षात्मक चिन्ह। ठीक है, अभी हम लोग दुर्घटना पे आएंगे, दुर्घटना अभी नहीं करना है, दुर्घटना थोड़ा सा जो हम लोग आगे बढ़ाते हैं, क्योंकि ये हम लोग बाद में पढ़ सकते हैं, लेकिन मैं एक बाई एक कड़ी को स्टेप बाय स्टेप लेके चल रहा हूँ, जिससे आपके माइंड में चीज़ों सेट हो जाए। ठीक है, दोबारा क्लास किसी की देखने की जरूरत ना पड़े। तो कुछ सुरक्षात्मक चिन्ह बनाए गए। ये सुरक्षात्मक चिन्ह बनाने का कॉन्सेप्ट यही था कि किसी भी व्यक्ति को सीधे सीधे बता देना है कि भैया यहाँ पे पानी पीने की व्यवस्था है। आप मूवी देखने जाते होंगे, मूवी देख के बाहर निकले अंधेरे से और पानी ढूंढ रहे हैं, बगल में देखे कि ग्रीन पट्टी में बना हुआ है और एक नल बना हुआ है, वहाँ से पानी निकल रहा है, तो आप तुरंत समझ गए कि भैया है मतलब पीने वाला पानी है, है ना। होता है ना ऐसा। कहीं आप आ, जाते हैं, थिएटर में गए, मूवी देखने गए, वहाँ पे रेड कलर से आपको एग्जिट लिखा है, आप समझ गए कि यहाँ से क्या है, इमरजेंसी एग्जिट लिखा है, तो आप समझ गए कि अगर आग वाग लगे, किसी प्रकार का भगदड़ हो, लड़ाई गोली वोली चले अगर, तो यहाँ से हमको क्या करना है, भाग लेना है, है ना। तो ये क्या हुआ, ये सारे वही सिंबल हैं। अब वहाँ पे तो कोई बताएगा नहीं आपसे, तो वहाँ पे आपको देखना है और देख के समझ जाना है। तो आप समझेंगे कैसे? कुछ चित्रों के माध्यम से कई सारे। तो ये तो बहुत ईजी है, क्योंकि जो भी मूवी में लोग जाते हैं वो कम पढ़े लिखे भी होते हैं, और कम पढ़े लिखे के साथ अगर पढ़े लिखे हैं भी तो टेक्निकल नहीं होते हैं, तो उनको लिख करके सारी चीज़ें बता दी जाती हैं। लेकिन कारखानों में वहाँ पे आपको जो है ये सिंबल्स जो है आपको जानकारी होनी चाहिए। तो इन सिंबल्स को मैं चार प्रकार से कैटेगराइज करता हूँ। पहला क्या है, निषेधात्मक चिन्ह, निषेधात्मक चिन्ह। दूसरा क्या है, अनिवार्य चिन्ह, अनिवार्य चिन्ह। और तीसरा क्या है आपका, आ, तीसरा हो जाता है आपका आदेशात्मक चिन्ह और सूचनात्मक चिन्ह, सूचनात्मक चिन्ह। ये चार प्रकार के चिन्ह को हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे कैटेगराइज करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया, चेतावनी नहीं हुआ क्या, सूचनात्मक हो गया। आ, इसको जो है आप लोग चेतावनी लिख लीजिए, क्योंकि चेतावनी भी तो आपको देना है, चेतावनी चिन्ह, ठीक है। तो ये जो है चार चिन्ह हैं। अब इन चिन्हों को निषेधात्मक, अनिवार्य, चेतावनी और सूचनात्मक। सबसे पहले हम लोग बारी बारी समझेंगे। निषेधात्मक का मतलब क्या हुआ कि कोई भी चीज़ यहाँ पे वर्जित है, किसी भी चीज़ की की मनाही, मनाही यानी कि वर्जित। वर्जित मतलब वही मैंने आपको बताया कि कारखाने में, रेलवे के वर्कशॉप में, अगर वर्कशॉप डिवीजन में आपका होता है तो वहाँ पे लाइटर जलाना, सिगरेट पीना, मोबाइल चलाना, ये सब अगर वैध है, अवैध है तो वहाँ पे क्या होगा, ये गोलाकार चिन्ह होता है, रेड क्रॉस होता है, ये रेड कलर का होता है, इसको ध्यान दीजिएगा, रेड होता है, ठीक है, रेड होता है। और यहाँ पे जो भी चीज़ की मनाही रहेगी वो चीज़ बना देगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो यानी कि मोबाइल चलाना यहाँ पे क्या है, मना है। अब ये रहेगा कैसा, रेड कलर का रहेगा, ठीक है, यही ध्यान देना है। पूछेगा क्या आपसे, गोलाकार होता है, साथ में रेड कलर से क्रॉस होता है, यानी कि कट कर दिया जाता है, तो ये क्या आपका हो जाता है, निषेधात्मक चिन्ह। उसके बाद अनिवार्य चिन्ह का मतलब क्या हो गया, अनिवार्य चिन्ह का मतलब हो गया कि जैसे आप किसी कारखाने में एंटर कर रहे हैं और ऊपर कोई भारी वाहन जो कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, कोई ऊपर लोड लदा हुआ है, तो वहाँ पे आपको क्या है, हेलमेट लगा के जाना अनिवार्य है, तो ये भी कोई आपसे बताएगा नहीं। तो इसका क्या होता है, ये भी आपको सर्कल ही मिलेगा, ठीक है, कहीं कहीं इसका शेप डिफरेंस भी हो जाता है, बट सर्कल ही आपको मिलता है। और साथ में क्या होता है आपका, ये यहाँ पे आपको हेलमेट बना देता है। हेलमेट अगर मुझसे नहीं बनेगा, आप लोग थोड़ा सा अवॉइड करिएगा। ये क्या हो जाता है, हेलमेट हो जाता है। ये क्या हो जाता है, अनिवार्य चिन्ह, यानी कि आपको यहाँ पे हेलमेट लगा के क्या है, आना ही आना है। जैसे मैं आपको कुछ और बता देता हूँ, जैसे आपका चश्मा लगाना, यहाँ पे क्या है, चश्मा लगाना, और इसका जो बैकग्राउंड होगा ना वो ब्लू होगा, नीला, ठीक है, ये ध्यान देना है। तो ये गोलाकार ये भी होगा, गोलाकार ये भी होगा, रेड कलर से क्रॉस होगा, इसमें जो भी आपको करना होगा अनिवार्य होगा, ब्लू कलर से पूरा एक पोता होगा, रंगा होगा, और उसमें जो है आपका ये सिंबल बना होगा। क्लियर इतना चीज। जैसे चश्मा लगाना हो गया आपका, वैसे ही साथ में आपका ग्लव्स लगाना हो गया, है ना, जो आपके मोटे सोल वाले जूते हो गए वो भी बना के दे सकता है। तो ये सारी चीज़ें क्या हैं, अनिवार्य होती हैं। निषेधात्मक चिन्ह के बारे में अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे मैंने मोबाइल बताया, यहाँ पे आपका फायर यानी कि सिगरेट बना सकता है आपका, तो सिगरेट पीना यहाँ पे मना है। कहीं पे हार्न बजाना मना किया जाता है, हार्न बना देगा, जो बाइक में हॉर्न होता है वो बना देगा। कहीं पे दौड़ना मना होता है, कहीं पे साइकिल चलाना मना होता है। जो भी मना होगा उसका चित्र बना होगा, उसको आप सीधे सीधे पहचान लेंगे। मैं पहचानने का तरीका बता दिया हूँ आपको, याद नहीं करवा रहा हूँ, मैंने आपको तरीका समझा दिया है। तो क्या है, रेड कलर से जब भी क्रॉस करेगा जिस चीज़ का चित्र बना रहेगा वो क्या है भैया आपको नहीं करना है। उसी के साथ में अगर अनिवार्य चिन्ह है तो ये काम आपको करना ही करना है, बिना इसके किए अगर आप पकड़े जाएंगे भैया आपसे फाइन लिया जाएगा, सीधा से इसका मतलब ये हो गया, ठीक है। आपकी सुरक्षा के लिए ही बनाए गए हैं ना ये चिन्ह। उसका चेतावनी चिन्ह क्या होता है, ये त्रिभुज आकार का होता है। इसमें क्या किया जाता है, चेतावनी दिया जाता है, और साथ में इसका जो पृष्ठभूमि होता है वो पीला होता है। पृष्ठभूमि क्या होता है, पीला यानी कि येलो होता है। जैसे इसके बारे में हम आपको बता दें, जैसे रिस्क ऑफ फायर, चेतावनी चिन्ह का मतलब सीधा सा ये होता है कि आपको भैया चेता दिया गया है, बता दिया गया है, बाकी आप समझो, जाना है तो जाओ। कहीं आप रोड से गुजर रहे होते हैं और एक एक बड़ा सा प्लेट लगा होता है और उसमें क्या होता है, एक खोपड़ी बनी हुई होती है और उसमें ऐसे, और उसमें 440 लिखा होता है। इसका मतलब है कि उसने आपको बता दिया कि अगर आप इस रोड से आगे जाएंगे तो वहाँ पे लाइट वाइट का काम हो रहा है, जो भी है 440 वोल्ट का करंट है, आपको खतरा लग सकता है, बाकी आपकी इच्छा हो तो अब आप जाओ, समझो। तो ये क्या हुआ है आपका चेतावनी चिन्ह हो गया। इसके साथ में रिस्क ऑफ फायर हो सकता है, यहाँ पे फायर बना देगा। रिस्क ऑफ रेडिएशन हो सकता है, है ना। तो ये सारे क्या हैं, इस टाइप के आपको रिस्क दे सकता है वो। साथ में आपको क्या दे सकता है वो, साथ में टॉक्सिक दे सकता है, जहर का दे सकता है, इलेक्ट्रिक का दे सकता है। इलेक्ट्रिक का कहीं कहीं आपको ऐसा भी मिल जाएगा, चार्जर वगैरह में आजकल आप लोग वूस वूस चार्जिंग देखते होंगे, उसमें यही बना होता है। तो ये क्या है, इलेक्ट्रिक का हो जाता है। तो इस प्रकार से कई सारे सिंबल होते हैं जो आपको देखने को मिल सकते हैं। साथ में सूचनात्मक चिन्ह की अगर हम लोग बात करें तो ये चौकोर होगा और साथ में इसका जो कलर होगा ना वो ग्रीन होगा, ग्रीन होगा, हरा होगा और ये चौकोर होगा। देखिए पहचानने का तरीका, चेतावनी तो आप नहीं भूलेंगे, जो भी बना रहेगा वो आपको बता दिया है भैया ये क्या है, यहाँ पे आगे खतरा है इस चीज़ का। आपको अनिवार्य नहीं भूलना है क्योंकि अनिवार्य में क्या रहेगा, नीला रहेगा, ब्लू कलर रहेगा और साथ में जो भी अनिवार्य रहेगा उसका सिंबल बना रहेगा। जो कट किया है रेड कलर से, मतलब भैया वो नहीं करना है किसी भी हाल में। सूचनात्मक चिन्ह की बात करें तो ग्रीन कलर रहेगा उसमें और साथ में आपको जैसे आपको हॉस्पिटल का चिन्ह बना दिया तो भैया यहाँ पे हॉस्पिटल है, साथ में आपको एग्जिट का चिन्ह बना देगा, एग्जिट लिख देगा, है ना, इस प्रकार से चीज़ें दे सकता है। साथ में आपको इमरजेंसी फ़ोन दे सकता है, इमरजेंसी फ़ोन दे सकता है, फ़ोन ऐसे बना देगा आपका।
इमरजेंसी फ़ोन दे सकता है। तो इस प्रकार की चीज़ें अगर आपको दिया है तो इसका मतलब आपको सूचना दी जा रही है कि यहाँ पर ड्रिंकिंग वाटर का दे सकता है, तो ये सारी चीज़ें आपको मिल सकती हैं। ये हमने समझा क्या, ये हमने जाना सुरक्षा चेतावनी चिन्ह के बारे में। बाकी अब हम लोग आते हैं, देखिए हमने समझा सबसे पहले दुर्घटना क्या है, है ना। दुर्घटना क्या है, अनजाने में हुआ प्रकरण है। अभी तक हमने जो पढ़ा उसको थोड़ा सा रिकॉल करते हैं। दुर्घटना क्या है, अनजाने में हुआ प्रकरण है, अनचाहा है, दुखद परिणाम मिलता है उससे, हमको अच्छा नहीं लगता अगर वो हो जाता है तो। ये सारी चीज़ें दुर्घटना में हमने जानी। उसका सुरक्षा और सावधानी हम लोग अगर अपना लेते हैं तो दुर्घटना से बच सकते हैं, ये भी हमने समझा। और हमने उसमें बताया कि तीन चीज़ की सुरक्षा आपको करनी होती है। पहला बात तो आपको खुद की सुरक्षा करना है, आप सुरक्षित रहेंगे तो जो है आप देश में आगे भी सहयोग करेंगे देश के विकास में। उसके बाद औजारों की सुरक्षा और कार्यखंड की सुरक्षा, है ना, ये तीन चीज़ सुरक्षा करेंगे। फिर कुछ सुरक्षात्मक चिन्ह हमने आपको बता दिए। ये सारा जतन करने के बाद, ये सारा काम करने के बाद भी जो है आपकी क्या हो जाती है, दुर्घटना हो जाती है। तब आपको क्या करना है, तब आपको करना है प्राथमिक उपचार। प्राथमिक उपचार के बारे में अगर हम लोग बात करें तो प्राथमिक उपचार में डॉक्टर से आने से पहले मैंने आपको बताया है, आप जो उपचार करेंगे वो क्या कहलाएगा आपका, वो कहलाएगा, ठीक है, देख रहा था वॉइस वॉइस क्लियर है, चलिए, तो वो आपका क्या कहलाएगा, प्राथमिक उपचार कहलाएगा। अब इसको हम लोग जो है रफ करते हैं, इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा, ठीक है। मैं जो है इसको नोट्स के रूप में अगर आप लोग कमेंट करेंगे तो मैं नोट्स के रूप में इसको कन्वर्ट करवा दूंगा, ठीक है, लिखवा दूंगा। जो भी चीज़ें मैं बोल रहा हूँ वो मैं चीज़ें आपको लिखवा दूंगा। तो अब हम लोग देख लेते हैं क्या, अब हम लोग देखेंगे प्राथमिक उपचार। प्राथमिक उपचार में जैसे मान के चलिए दुर्घटना हो गई, दुर्घटना हो गई, तब आपको क्या करना है, एक रूल फॉलो करना है, ए बी सी। अब ये क्या है, A B C, A B C यानी कि एयर ब्रीथ सर्कुलेशन। हम्म, अगर किसी व्यक्ति को दुर्घटना, किसी व्यक्ति की दुर्घटना हो जाती है तो सबसे पहले आपको उठा करके एयर में लाना है, हवादार स्थान पे लाना है। इसको क्या बोलते हैं, एयर ब्रीथ सर्कुलेशन, यानी कि हवा, सांस, और ये क्या है, सर्कुलेशन को हिंदी में क्या बोलते हैं, आ, रक्त परिसंचरण आप कह सकते हैं। यानी कि आपका जो है, आ, आप नस पकड़ के देखते हैं ना, यानी कि उसका रक्त जो है पंपिंग हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको तीन चीज़ को ध्यान देना है। सबसे पहले दुर्घटना हो गई तो आपको सबसे पहले उसको क्या करना है, हवादार स्थान पे लेके जाना है। कहाँ लेके जाना है, हवादार स्थान पे।
हवादार स्थान पर लेकर जाना है, ठीक है। उसके बाद आप क्या चेक करेंगे कि उसकी सांस चल रही है कि नहीं। उसकी सांस नहीं चल रही है, फिर क्या आप करेंगे, सांस चेक करेंगे, सांस चल रही है या नहीं। अगर मान के चलिए कि सांस नहीं चल रही है, उस केस में क्या करेंगे आप लोग, सांस नहीं चल रही प्राकृतिक तरीके से, तो आप उसको क्या करेंगे, कुछ अपने तरीके से सांस देंगे। सबसे पहले आप क्या करेंगे कि अगर वो नशेड़ी इंसान है, यानी कि वो किसी प्रकार का गुटखा खाता है, तंबाकू खाता है, तो उसको आप क्या करेंगे, उसके मुंह से निकाल लेंगे, ठीक है। हाथ से उसको निकाल के साफ करना, ज़िंदगी का सवाल है किसी के, आप इतना करेंगे, ठीक है, इतना आपको करना है। क्या करना है कि उसके मुंह से गुटखा, पान, ये सारी चीज़ें क्या करनी है, निकाल देना है। पहली बात तो घबरा के भागना नहीं है, ये बहुत आपको ध्यान रखना है कि आपको भागना नहीं है, ठीक है। उसके साथ साथ आपने क्या किया, मुंह से ये सारी चीज़ें निकाल दी। अब आप ये चेक करेंगे कि जो चोट लगी है उसको किसी प्रकार का चोट लगा होगा, वो सीने पे लगी है या उसके पीठ पे लगी है। अब अगर उसको सीने पे चोट लगी है तो आपको उसको सीधा लेटाना पड़ेगा। ऐसा तो नहीं कि आप उसके सीने पे चोट लगी है तो आप उसको सीने के बल ऐसे लेटा देंगे तो, तो दिक्कत हो जाएगी, चोट दुख जाएगी। तो आप क्या करेंगे, उसको सीधा लेटाएंगे। तो ऐसे में तीन से चार विधियां निकल के आती हैं सांस देने की। इसको हम लोग बोलते हैं कृत्रिम श्वसन विधि, कृत्रिम श्वसन विधि, ठीक है। कृत्रिम श्वसन विधि में क्या होता है, जैसे अगर रोगी को, रोगी को क्या है, अगर सीने पे चोट लगी तो आप उसको सीधा लेटाएंगे, तो सिल्वेस्टर विधि एक होती है, सिल्वेस्टर विधि। सिल्वेस्टर विधि में क्या होता है, सिल्वेस्टर विधि में रोगी को क्या किया जाता है, सीधा लेटाया जाता है, उसके दोनों हाथ क्या किए जाते हैं, ऐसे सामने करवा दिए जाते हैं, और उसके सीने पे जो है वो आप लोग सीने पे चोट लगी है तो यहाँ पे बगल में रख करके क्या करेंगे, दबाएंगे धीरे से, फिर छोड़ेंगे, फिर दबाएंगे, फिर छोड़ेंगे। एक मिनट में दस से बारह बार दोनों हाथ से उसको दबाएंगे आप लोग और छोड़ेंगे, दबाएंगे, छोड़ेंगे। इससे क्या है, उसका जो है सांस चालू चालू हो जाएगा और चलने लगेगा। क्या करना है, एक मिनट में दस से बारह बार, ठीक है, ये सारी क्रिया आपको जो है वो अपनानी है। ये क्या है, सिल्वेस्टर विधि में सीधा लेटाना है, सीधा लेटाना है। नोट्स आप लोग ऐसे ही फॉर्मेट में तैयार करिए, बढ़िया। ये नहीं कि पूरी रामायण, महाभारत, गीता, कुरान सब आपको इसी में लिख देना है, ऐसा नहीं करना है। नोट्स जब भी बनाइए इसी फॉर्मेट में बनाइए, थोड़ा सा राइटिंग अच्छी रखिए क्योंकि मेरी राइटिंग ख़राब है, बाकी आपके समझने लायक होनी चाहिए। तो नोट्स आप अगर इस फॉर्म में बनाएंगे तो क्या होता है ना कि जो हमारा दिमाग है वो लिखी हुई चीज़ों को कम कैप्चर करने की कोशिश करता है। अगर कोई चीज़ ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन एरो एरो बना के आपने दिखाया कि ये यहाँ से ये पहुँच गया, यहाँ से या हो वो हो गया, तो आपके माइंड में वो सेट हो जाती हैं चीज़ें, है ना।
ऐसा होता है कि जो आप मूवी देख के आते हैं वो आपको पूरी कहानी याद हो जाती है, और अगर मूवी की स्क्रिप्ट आपको मिल जाए, कहानी मिल जाए, आप उसको पढ़ेंगे वो नहीं याद रहेगा, क्योंकि उस समय क्या होता है आपके कान भी काम कर रहे होते हैं, आपके आँख भी काम कर रहे होते हैं, है ना। तो सारी चीज़ें जो है, सारे इंद्रियां जो है आपकी समझ रही होती हैं, जान रही होती हैं। तो आप नोट्स जब भी तैयार करेंगे तो इसी फॉर्म में तैयार करेंगे, एक एक पॉइंट बढ़ा के आगे ग्राफ के रूप में, जैसे भी आप लोग समझेंगे आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो सिल्वेस्टर विधि में क्या करना है, सीधा लेटाना है। ये कब किया जाता है, जब सीने पर चोट लगी हो, सीने पर चोट लगी हो, चोट लगी हो तब आप क्या करते हैं, सिल्वेस्टर विधि अपनाते हैं। अब सीने पे चोट लगी है तो भैया आपने ऐसे लेटा दिया। अब अगर किसी व्यक्ति को पीठ पे चोट लग गई है तब तो पीठ के बल लेटाना नहीं है, तब उसको सीने के बल लेटाना है। तब हमारे आते हैं कौन, सैफर विधि। इसको याद कैसे रखना है, सी से सिल्वेस्टर है ना, तो इसको सी से सीधा लेटाना है, ठीक है। इस पर यह भी आपने मार्क कर लेना है। उसके बाद सैफर विधि में क्या है, व्यक्ति को क्या किया जाता है, उल्टा लेटाया जाता है, उल्टा लेटाया जाता है, ठीक है। ये कब किया जाता है, जब किसी व्यक्ति को पीठ पे चोट लगी हो, पीठ पर चोट हो। ये भी एक मिनट में 10 से 12 बार, ठीक है। इतनी बात क्लियर हुई। 10 से 12 बार आपको इसको भी एक मिनट में कंप्लीट करना है। अब जैसे मान चलिए कि कभी-कभी एक अवस्था और भी आपको देनी पड़ सकती है, आप ये सब करने में सक्षम नहीं हैं तो मुंह से मुंह सांस देना होता है, ठीक है। उसमें क्या होता है कि आप किसी प्रकार से सीने में जो है दबाव डालने के सक्षम नहीं होते हैं, या किसी प्रकार की ऐसी दिक्कत हो जाती है कि आप उसको ना सीधा लटा सकते हैं ना उल्टा, जहाँ भी है उसी समय आपको क्या करना है, आपको सांस देना है। तो अपने मुंह से उसके मुंह में सांस तेजी से हवा फूंकनी है, फिर छोड़ना है, दबाना है सीने को, फिर मुंह से तेजी से सांस फूंकना है। उसको हम लोग क्या बोलते हैं, लाबोर्ड विधि, लाबोर्ड विधि। उसको हम लोग बोलते हैं मुंह से मुंह द्वारा श्वसन, मुंह से मुंह श्वसन। ऐसा बता रहा हूँ चीज़ों को कि चीज़ें बस याद होंगी, आपको लग रहा होगा कि इसमें क्या हमको नया मिला। ये सब नया है, बच्चे इसको रटते हैं, याद करते हैं, अलग-अलग बुक में अलग-अलग जगह से आप चीज़ों को कलेक्ट करेंगे तब पाएंगे। यहाँ पे आपको एक जगह चीज़ें मिल रही हैं, ठीक है। समय दे दीजिए, क्लास आप पूरी तरह से देखिए, आपको मिल जाएगा, पूरा जानकारी आपको मिलेगी यहाँ पे। और एक बात और, जैसे कुछ बच्चे बोलते हैं सर प्लेलिस्ट नहीं मिल रही है, चैनल नहीं मिल रहा है, तो यार आप लोग एग्जाम सेंटर कैसे ढूंढेंगे, हमारी ये समझ में नहीं आता। एक चैनल आपसे नहीं ढूंढा जाता है, एक वीडियो नहीं ढूंढी जाती है आपसे, एक प्लेलिस्ट नहीं ढूंढ सकते हैं आप लोग चैनल में जाके। तो आप एग्जाम देने जाएंगे तो आप एग्जाम सेंटर कैसे ढूंढेंगे, ये थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लगता है, ठीक है। उसके बाद ये सब नहीं भी संभव है तो एक आर्टिफिशियल सॉरी मशीन के द्वारा जो है श्वसन दिया जाता है, जो आप लोग हॉस्पिटल वगैरह में कर सकते हैं, वो हर जगह उपस्थित नहीं होता है, इसलिए इन तीन चीज़ों को जो है आपको याद रखना। ये हो गया। अब मान के चलिए कि रक्त बहुत तेज़ी से निकल रहा है, ये तो सांस बंद हुई तब आपने ये सब किया, किसी को रक्त निकल रहा है, कहीं पे घाव लग गया, कट गया, तब उस अवस्था में आप क्या करेंगे, उसकी पट्टी करेंगे, उसके रक्त को दबा के रखेंगे, पहली बात उसका रक्त बहे ना, है ना, निकलने ना पाए। तो एक फर्स्ट एड बॉक्स की व्यवस्था की जाती है, आप लोग बस वगैरह में भी देखते होंगे हर जगह पे क्या होता है, एक फर्स्ट एड बॉक्स रखा होता है। इसको रब करते हैं हम, ठीक है। क्या होता है, एक फर्स्ट एड बॉक्स रखा होता है, उसमें कई सारी चीज़ें होती हैं, जैसे आपके बैंडेज हो गए, आपकी पट्टी हो गई, कॉटन हो गया, है ना, टिंचर और साथ में बोरलाग, ये सारी चीज़ें होती हैं। उसमें आपकी बुखार और <coughs> ये सब दवा होती हैं। क्या होता है, first aid box. First aid box क्या होता है, जैसे आपको घाव वगैरह लग गया है तो उसमें आपकी कॉटन होगी, है ना, ये सारी चीज़ें आपको उसमें रखी जाएंगी। उसमें क्या क्या होगा मैं आपको ये बता देता हूँ। उसमें आपकी रुई होगी, डेटॉल होगा, है ना, और साथ में बैंडेज होगा, दर्द निवारक गोली होगी, आँख साफ करने की दवा होगी। क्या क्या होगी, आँख साफ करने की दवा। ये सब आप अपने घर पे भी रखा करिए, जो बच्चे भी नहीं रखते हैं, अपने मम्मी पापा के लिए, अपने दादी बाबा के लिए, बूढ़े बूढ़े लोग अगर हैं तो आप ये सब रखेंगे तो कभी होगा क्या कि आप घर पे नहीं हैं या आप हैं भी रात में ऐसी अवस्था में नहीं है कि आप कुछ कर पाएँ, तो जैसे पेट दर्द की दवा हो गई, है ना, सर दर्द की हो गई, आंखों का ड्रॉप हो गया, हल्का सा चाकू वगैरह आपकी मम्मी लोग काम कर रही हैं, थोड़ा सा कहीं पे कुछ दिक्कत हो गई, कट गया हल्का सा, तो तुरंत आप उस पर पट्टी कर सकते हैं ना। तो ये सारी चीज़ें आप लोग रखा करिए। आँख आँख साफ करने की दवा हो गया, बैंडेज हो गया और डेटॉल हो गया, ठीक है, दर्द निवारक टैबलेट हो गया, दर्द निवारक दवा हो गया, साथ में आपका और क्या हो सकता है, और आपका हो सकता है पोटेशियम पैरामैग्नेट हो सकता है, और कैंची, चाकू, सेफ्टी पिन, ये सब भी हो सकता है, उसको काटने के लिए भी सारी चीज़ें होंगी। तो ये सारी चीज़ें आप लोग जानते हैं, अगर ऑब्जेक्टिव में आएगा तो आपको टिक कर देना है, कहीं आपको लिखना नहीं है, इस बेस पे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इतनी चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, इतने आ, इसके आगे कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब हम लोग आगे क्या पढ़ेंगे, आग के प्रकार और अग्निशामक यंत्र। क्या पढ़ेंगे, आग के प्रकार, आग के प्रकार और अग्निशामक यंत्र।
अग्निशामक यंत्र, ठीक है। तो इसको हम लोग अगली क्लास में चर्चा करेंगे। ये क्लास जो है आपकी ऑलरेडी तीस मिनट से ज़्यादा चली जा चुकी है, क्योंकि बच्चे जो है वो ज़्यादा देर तक रुकते नहीं हैं किसी भी वीडियो पे, ये बहुत बुरी आदत है फ़िलहाल। तो किसी भी क्लास में आप लोग देर तक, किसी भी टीचर का आप लोग क्लास देख रहे हैं और मेरी क्लास यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ तक आप लास्ट तक, तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये क्लास अच्छी लग रही होगी। मैंने जो भी समझाया, जो भी मैंने आपके दिमाग में ट्रांसफ़र करने की कोशिश की यहाँ से, वो यहाँ तक पहुँच गई होगी आपके पास तक। तो चैनल से जुड़ें आप लोग, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और चाहते हैं कि नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कराऊँ तो उसके लिए आप लोग कमेंट करिए नीचे। अगर 50 कमेंट प्लस हो गए तो मैं नोट्स अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है। बाकी ऐप का लिंक हो गया, व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह, टेलीग्राम ग्रुप है हमारा, जो भी है सारी चीज़ें, मैं इनको, इनके बारे में ज़्यादा जानता नहीं हूँ, बट मैंने लिंक जो है नीचे लगवा दी है, ऐड करवा दी है, वहाँ से जो है आप लोग जा कर के हमको फॉलो वगैरह कर सकते हैं। बाकी ये क्लास यहीं तक है, आगे हम लोग आग के प्रकार और भी बहुत अच्छे अच्छे टॉपिक के बारे में डिस्कस करेंगे। बाकी जब डीजल मैकेनिक जब मेन सब्जेक्ट आप पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें जो है मैं दिखाऊंगा एक एक चीज़ प्रॉपर, तो आपको लगेगा कि नहीं आप पढ़ रहे हैं, आपको लगेगा कि आप महसूस कर रहे हैं चीज़ों को, आप देख रहे हैं, आप उसको समझ रहे हैं, जान रहे हैं, ऐसा नहीं लगेगा कि आप उसको पढ़ रहे हैं। तो बाकी धन्यवाद, और आप लोग पढ़ते रहिए, एंजॉय करते रहिए। Thank you.